हेलो दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करूंगा सब एकदम बढ़िया होंगे। क्या दोस्तों आप भी अपने iPhone के अंदर face ID लॉक लगाना चाहते हैं? तो दोस्तों आज की वीडियो में हम यही सीखेंगे कि iPhone के अंदर face ID लॉक कैसे एक्टिवेट किया जाता है, कैसे लगाया जाता है। दोस्तों आपके पास चाहे कोई भी iPhone हो, iPhone eleven, twelve, thirteen, pro या प्रो मैक्स, कोई भी iPhone हो, सभी में दोस्तों सेम स्टेप फॉलो करना है। और face ID आपके पास जो आपका फ़ोन के अंदर face ID आप लगाओगे उससे आपका फ़ोन एकदम सिक्योर हो जाएगा। कहीं पर फ़ोन गिर गया, खो गया, चोरी हो गया तो दोस्तों आपका फ़ोन बिल्कुल सिक्योर रहेगा, कोई भी आपके फ़ोन को ओपन नहीं कर पाएगा। आपके जो वॉलेट वगैरह होते हैं, फ़ोन पे, पेटीएम वगैरह, या फिर कोई ट्रेडिंग एप्लीकेशन, या फिर और यूट्यूब अकाउंट वगैरह, ईमेल आईडी वगैरह, दोस्तों सब face ID से आपका आ, सारे सभी अकाउंट्स में आप अपनी face ID को काम में ले सकते हो। ऐसा नहीं है कि आप face ID से ओपन करोगे। इसमें दोस्तों पिन नंबर भी मांगता है, पिन नंबर से भी आप ओपन कर सकते हो और face ID से भी आप ओपन कर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखते रहे, मगर उससे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे। सब्सक्राइबर के बगल में जो बेल का आइकन है इसको भी जरूर प्रेस कर दे, ताकि हम जब भी कोई वीडियो डाले तो वो सीधे आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो आपको सबसे पहले अपने iPhone के अंदर एक सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करके इसको ओपन करना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई देंगे, आपको इसमें से नीचे थोड़ा सा जाना है और यहाँ पर face ID and passcode के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। आपको इस तरीके से यहाँ पर लिख, लिखा हुआ दिखाई देगा, तो आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा सेटअप face ID, ये वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा सेटअप face ID, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पर कुछ रिक्वायरमेंट इनकी तरफ से मांगी जाती है कि how to setup face I D, यानी कि first position your face in the camera frame, then move your head in a circle to show all the angle of your face. दोस्तों इनका कहने का मतलब यह है कि इस गेट स्टार्ट पे जैसे ही हम क्लिक करेंगे, इसके बाद सबसे पहले अपने चेहरे को कैमरे के अंदर सेट करना होगा, उसके बाद चेहरे को क्लॉकवाइज हमको घुमाना होगा। तो चलिए दोस्तों हम करके देख लेते हैं। हमने गेट वाले ऑप्शन पर क्लिक किया। अब दोस्तों हमारा फेस हम इसके अंदर एक बार सेट करके देख लेते हैं। तो दोस्तों हमने हमारा फेस देखो यहाँ पर सेट कर लिया है। अब ये क्लॉकवाइज घुमाने के लिए बोल रहा है, तो हमारे को इसको क्लॉकवाइज घुमाना होगा। तो दोस्तों आप देख पा रहे होंगे कि हमने पहला जो स्टेप है वो कंप्लीट कर लिया है। अब दोस्तों ये बोल रहा है कि आपको कंटिन्यू करना है आगे, तो हम कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब ये कह रहा है मूव your head. अब इसको अब जैसे ये बोल रहा है वापस हमारे को इसके अंदर फ्रेम के अंदर अपने चेहरे को सेट करना होगा। तो चलिए मैं सेट करके दिखा देता हूँ। अब ये बोल रहा है कि आपको वापस वापस अपने फेस को घुमाना होगा।
अब दोस्तों हमारा face ID का जो वो स्टेप है वो कंप्लीट हो चुका है। अब आपको यहाँ पर डन के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। अब दोस्तों आपसे पासकोड पूछा जाएगा, यानी कि face ID लगाने के बाद अब आपको जो पिन नंबर बनाने हैं अपने फ़ोन के अंदर वो पिन आपको यहाँ पर लगाना होगा। तो चलिए हम हमारा पिन नंबर लगा लेते हैं। तो ये वेरीफाई करवा रहा है, वापस आपको टाइप करना होगा। face ID के बाद पिन नंबर लगाने के बाद अब आपके सामने वापस आपसे apple id का पासवर्ड पूछा जाएगा। आपको apple id का पासवर्ड डालने के बाद अब ऊपर राइट साइड में टॉप पर साइन इन का बटन दिखाई दे रहा होगा, आपको साइन इन के बटन पर क्लिक करना होगा। अब दोस्तों आपका face ID इसमें एक्टिवेट हो चुका है आपके आईफोन के अंदर। तो दोस्तों अब आप जब भी लॉक ओपन करोगे, कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड करोगे, कोई भी एप्लीकेशन जैसे थर्ड पार्टी एप्लीकेशन, वॉलेट वगैरह, तो हर बार आपको ये face ID से ओपन कर दिया करेगा। और दोस्तों अब अब इसमें हम एक बार इसको चेक करके देख लेते हैं लॉक लगा के। तो हम इसमें लॉक लगा दिया है और अब हम इसको ओपन करके देखते हैं। हम एक बार बगैर face ID के इसको ओपन कर रहे हैं। तो बगैर face ID के बाद देखो अब ये face ID डिटेक्ट कर रहा है। इसको face ID नहीं मिली है तो ये हमारे से पासकोड पूछ रहा है। तो हम फिलहाल पासवर्ड से इसको ओपन करते हैं। तो अब हम इसको दोस्तों वापस लॉक लगाते हैं और face ID से ओपन करते हैं। तो दोस्तों मैं साइड में से देखता हूँ तो देख आप देख पा रहे होंगे दोस्तों इसने face ID डिटेक्ट करके लॉक ओपन कर दिया है और अब हमारा face ID एक्टिवेट हो चुका है। तो दोस्तों मेरे हिसाब से आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। मैं उम्मीद करूंगा कि आपको इस वीडियो के माध्यम से कुछ ना कुछ नया सीखने को मिला होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दे और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर जरूर कर दे। ओके दोस्तों, धन्यवाद। जय भारत।